गांव के किनारे बसे एक पुराने हवेली के बारे में कई किस्से मशहूर थे। कहते हैं कि हवेली में जो भी गया, वो कभी वापस नहीं लौटा। लेकिन लोगों की उत्सुकता कभी नहीं मिटती। हर कोई जानना चाहता था कि उस हवेली में ऐसा क्या है। राजू, गांव का एक नौजवान, जो डर से नहीं बल्कि रहस्य से खेलना पसंद करता था, उसने ठान लिया कि वो उस हवेली में जाएगा और सच सामने लाएगा। एक रात, जब पूरा गांव गहरी नींद में था, राजू ने अपना मशाल जलाया और हवेली की ओर चल दिया। हवेली के दरवाजे पर पहुंचते ही उसे एक अजीब सी ठंडक का एहसास हुआ। दरवाजा खुलते ही हवा का एक झोंका आया और मशाल बुझ गई। अब राजू के पास कोई रोशनी नहीं थी, पर उसकी हिम्मत ने उसका साथ नहीं छोड़ा। वह हवेली के अंदर घुस गया। पहला कमरा खाली था, दीवारों पर धूल जमी थी और मकड़ी के जाले लटके हुए थे। राजू ने जब दूसरा दरवाजा खोला तो वहां एक अजीब सी आवाज आई, जैसे कोई उसकी तरफ आ रहा हो, लेकिन वहां कोई नहीं था। राजू का दिल तेजी से धड़कने लगा, पर उसने हिम्मत नहीं हारी और अगले दरवाजे की ओर बढ़ गया। तीसरे दरवाजे के अंदर जाते ही उसे एक खून से सना हुआ चाकू मिला। उसके हाथ में उस चाकू को पकड़ते ही उसे किसी की चीख सुनाई दी। ये चीख किसी इंसान की नहीं थी, वो कुछ अलग थी। राजू ने वो चाकू वहीं फेंक दिया और चौथे दरवाजे की ओर बढ़ा। चौथा दरवाजा खोलते ही राजू को एक दर्पण दिखाई दिया। उसने उस दर्पण में देखा तो उसे अपना प्रतिबिंब नहीं दिखा, बल्कि एक औरत दिखाई दी। वो औरत बेहद खूबसूरत थी, लेकिन उसकी आंखों में दर्द और डर दोनों थे। अचानक से वो औरत बोलने लगी, यहाँ से भाग जाओ, वरना तुम्हारा भी वही हाल होगा जो मेरे साथ हुआ। राजू हक्का बक्का रह गया, लेकिन अब वापस लौटने का कोई रास्ता नहीं था। पांचवां दरवाजा खोलते ही राजू ने खुद को एक अंधेरी सुरंग में पाया। वह सुरंग बेहद संकरी थी और वहां से निकलने का कोई रास्ता नहीं दिख रहा था। लेकिन जब राजू ने आगे बढ़ने की कोशिश की तो उसे ऐसा लगा जैसे कोई उसके पीछे चल रहा हो। वह तेजी से दौड़ने लगा, लेकिन वह आवाज़ भी उसके पीछे पीछे बढ़ती गई। आखिरकार राजू उस सुरंग के आखिरी छोर पर पहुंच गया, जहां एक दरवाजा और था। ये दरवाजा बहुत पुराना और जर्जर था। राजू ने जब उसे खोलने की कोशिश की तो दरवाजा खुल गया और उसके सामने एक उजाला फैला हुआ था। वह दरवाजे से बाहर निकलते ही उसने खुद को उसी गांव में पाया जहां से वह चला था। लेकिन जब उसने पीछे मुड़कर देखा तो हवेली गायब थी। राजू को समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हुआ। वह वापस गांव की तरफ चला, लेकिन अब गांव भी उसे अजनबी लग रहा था। वहां के लोग, मकान और यहाँ तक कि समय भी बदल चुका था। राजू को समझ में आ गया था कि वह हवेली उसे उसकी हकीकत दिखा रही थी, लेकिन असली सच क्या था यह उसे कभी पता नहीं चला। बस एक सवाल उसके मन में रह गया, आखिरी दरवाजा किस ओर ले गया। समाप्त।